हिंदू राश्टर पर जावे दक्तर की बेबाक राए 70 साल में पाकिस्तान धर्म के अधार पर नहीं बना आप कैसे बना लेंगे मशूर गीतकार और अपने बेबाक बयानों के लिए सुर्खियों में रहने वाले जावे दक्तर पाकिस्तान को उसी की जमी पर आईना दिखा कर वापस लौट आये हैं भारत वापस आने के बाएं जहां उन्होंने पाकिस्तान में अपने उस इवइंट की बात की, मही जब उनसे हिंदु राष्टर के बारे में राय ली गई तो उन्होंने बेबाकी से अपनी बात को रखा और दो टुक कह दिया कोई हिंदू राष्टर नहीं बना सकता इसके लिए उन्होंने पाकिस्तान का उधारन भी पेश किया जावेद अक्तर ने एक event के दोरान अपनी राय को रखा उन्होंने कहा कि धर्म के अधार पर कभी कोई देश नहीं बन सका तो भारत हिंदू राश्टर कैसे होगा? दरसल एक इविंट के दोरान गीत का जावेद अक्तर से हिंदू राश्टर के बारे में रायल ली गई इस पर उन्होंने कहा कि कुछ लोग हिंदू राश्टर बनाने की मांग पर अड़े हुए है लेकिन जहां जहां धर्म के अधार पर देश बने हैं उनकी हालत देखीजे उन्होंने पाकिस्तान का उधारन दिया और कहा पाकिस्तान में पहले मुसल्मान थे अब वहां एहमद दिया और शिया को मुसल्मान नहीं मानते जब वो ही बीते 70 साल में धर्म अधारित देश नहीं बना सके तो आप हिंदू राश्टर कैसे बना लेंगे हिंदू राश्टर की मांग पर जावेद अक्तर की इस राय पर जनता ने भी प्रतिक्रिया दी है अशोक शेखावत नाम के एक यूजर ने लिखा ऐसा कहने पर क्या भक्तिगर्ण जावेद अक्तर की तारीफ करेंगे रेखा नाम के एक ट्वीटर हैंडल से लिखा गया बटवारी के समय धर्म के नाम पर ही राजनीती हुई थी और उसी का फायदा उठाया था अंग्रेजों ने अभी तक दोनों देशों की जनता नतीजा भुकत रही है अनिल हिरवाले नाम के एक शक्स ने कहा मीडिया को आज शाम का खुराग दे दिया एक ट्यूटर यूजर ने जावेद अक्तर के बयान पर कहा धर्म के हिसाब से देश बनेंगे बाद में एक ही धर्म के संप्रदाय आपस में लडेंगे हर एक इनसान में छुपा हुए जानवर को दबाने का धर्म करता है अगर आज कल छिपा जानवर को बहार निकालने का काम भी धर्म करता है राजकुमार यादव नाम के एक ट्विटर यूजर ने लिखा कल जो लोग इनके पाकिस्तान में दिये बयान पर वहवा कर रहे थे आज से जम कर गड़्याना शुरू कर देंगे क्योंकि सच बहुत कड़वा होता है हिंदु राश्टर की बांग पर जावेद अक्तर के इस बयान को आप कैसे देखते हैं कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शियर करें बैल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर वाइरल खबर आप तक पहुशती रहे